आप एफिलिएट मार्केटिंग स्टार्ट करना चाहते हैं परंतु आप समझ नहीं पा रहे हैं कि आपको किस प्लेटफॉर्म से एफिलिएट मार्केटिंग शुरू करनी चाहिए, तो गाइस मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आपको Facebook Reels से ही एफिलिएट मार्केटिंग स्टार्ट करनी चाहिए। मैं आपको कुछ रीजंस भी दे सकता हूं जिससे आप समझ पाएंगे कि आपको Facebook Reels से अपनी क्लिक बैंक की या किसी भी प्रकार की एफिलिएट मार्केटिंग को क्यों स्टार्ट करना चाहिए। तो गाइस पहला रीजन ये है, फेसबुक के ऊपर रील्स का फीचर अभी-अभी लॉन्च हुआ है, जिसकी वजह से फेसबुक ने रील्स की रीच को काफी ज्यादा ओपन कर रखा है। It means क्या है, जितना फेसबुक का ट्रैफिक है उतना ही ज्यादा आपको यहाँ पर व्यूज भी मिल सकते हैं, और जितने ज्यादा व्यूज आपको यहाँ पर मिलेंगे उतने ही ज्यादा चांसेस है कि आपके सेल हो पाए। तो पहला रीजन ये हो गया जिसकी वजह से आपको Facebook Reels के ऊपर अपनी एफिलिएट मार्केटिंग को शुरू करना चाहिए। एंड जो नंबर दो रीजन है वो है लो कंपटीशन। अब लो कंपटीशन कैसे है, अगर आपको यकीन नहीं आता तो आपको यूट्यूब के ऊपर टाइप कर देना है Facebook Reels Affiliate Marketing, आपको दो या तीन ही वीडियो मिलेंगी जो Facebook Reels Affiliate Marketing से रिलेटेड होगी। इसका मतलब क्या है, ये बिल्कुल हिडन है और किसी भी व्यक्ति को Facebook Reels से कैसे एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं उसके बारे में नॉलेज नहीं है। अगर व्यक्ति को यही नहीं पता Facebook Reels से एफिलिएट मार्केटिंग कैसे करते हैं तो इसका मतलब क्या होगा, इसके ऊपर कंपटीशन लो हो चुका है और कोई भी व्यक्ति इसके ऊपर इस समय एफिलिएट मार्केटिंग नहीं कर रहा है। अगर आप यहां से अभी से एफिलिएट मार्केटिंग स्टार्ट करते हैं तो डेफिनेटली आपको यहां से अच्छा खासा पैसा बन सकता है। एंड जो नंबर तीन रीजन है वो है सारा कंपटीशन कहां पर शिफ्ट हो चुका है, इंस्टाग्राम के ऊपर या पेड एड्स के ऊपर। अगर हम इस समय की बात करें तो जितने भी एफिलिएट मार्केटर्स हैं या तो वो पेड एड की तरफ शिफ्ट हो चुके हैं या फिर वो इंस्टाग्राम के ऊपर एफिलिएट मार्केटिंग कर रहे हैं। अगर आप इंस्टाग्राम से एफिलिएट मार्केटिंग करने की सोच रहे हैं तो गाइस वहां पर इतना ज्यादा कंपटीशन हो चुका है कि आपको वहां पर सेल लाने के लिए कुछ एक्स्ट्रा सीखना होगा। परंतु अगर आप Facebook Reels के ऊपर एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं और बेसिक्स को कवर करते हैं तो आप कम व्यूज के अंदर भी सेल ला सकते हैं। क्यों? इसके ऊपर कंपटीशन क्या है, जीरो है। अब मैं आपको एक रीजन और बताऊंगा जिससे आप 100% कन्विंस हो जाएंगे कि आपको Facebook Reels से आज से ही एफिलिएट मार्केटिंग शुरू करनी चाहिए। फ्रेंड्स, जब पिंटरेस्ट के ऊपर आइडिया पिन का फीचर लॉन्च हुआ था तो उस दौरान मैंने आपको एक बात बताई थी। मैंने आपसे बताया था कि जब भी कोई प्लेटफॉर्म अपने नए फीचर को लॉन्च करता है तो वो उसको बहुत ज्यादा प्रमोट करता है। प्रमोट करने के लिए क्या करता है, वो उसकी रीच को ओपन कर देता है और उस दौरान अगर हम उसके ऊपर वर्क करते हैं तो हमारे पास ज्यादा व्यूज आने के चांसेस होते हैं। तो सेम मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। मैंने आइडिया पिन के ऊपर 20 से 25 पिन बनाई, उसके ऊपर अच्छे खासे रीच आई, अच्छे खासे व्यूज आए। तो गाइस मैं इसी बात को आधार में लेके आपसे कह सकता हूं, अगर आप Facebook Reels के ऊपर अभी वर्क करते हैं, क्योंकि ये क्या हो चुका है, फेसबुक के ऊपर अभी अभी लॉन्च हुआ है, तो इसकी रीच भी बहुत ज्यादा ओपन होगी। अगर हम इसके ऊपर अभी वर्क करते हैं तो डेफिनेटली हमें भी अच्छे खासे व्यूज मिलेंगे और अच्छे खासे व्यूज मिलेंगे तो हमारी सेल होने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाएंगे। तो पहले मैं आपको पिंटरेस्ट के ऊपर आइडिया पिन के स्टैट्स शो कर देता हूं, इससे आपको समझ में आ जाएगा अगर पिंटरेस्ट के ऊपर इतने अच्छे स्टैट्स आ सकते हैं तो फेसबुक की ऑडियंस तो, अ, पिंटरेस्ट से बहुत ज्यादा है, तो it means Facebook के ऊपर कितने अच्छे स्टैट्स आएंगे तो आप समझ ही सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या करा, पिछले तीन महीने का यहाँ पर स्टैट्स को ओपन किया है, ठीक है। तो ये क्या मेरे आइडिया पिन के स्टैट्स हैं। यहाँ पर क्या आ रहा है, मुझे 41,000 इंप्रेशन मिले थे, 759 की एंगेजमेंट है, 25,000 की ऑडियंस है और 516 मुझे यहाँ पर एंगेज ऑडियंस मिली है। अगर मैं यहाँ पर नीचे चलता हूँ तो यहाँ पर आपको साफ नजर आ रहा है ये मेरी सारी पिन्स है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी के ऊपर 10,000 इंप्रेशन मिले हैं, किसी पे 1600, किसी पे 1600, 1400, 1200, 1100 और सभी क्या है मेरी आइडिया, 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 एक स्टैंडर्ड है, एक मेरी नॉर्मल पिन थी, बाकी सभी क्या है मेरी आइडिया पिन्स है। तो आप समझ सकते हैं लास्ट 3 मंथ के अंदर मैंने ओनली 20 आइडिया पिन को ही अपलोड किया था और उनके इतने अच्छे खासे स्टैट्स आ रहे हैं और सारे कैसे आ रहे हैं, ऑर्गेनिक। इट मीन्स मैंने ना ही यहाँ पर कोई एड चलाई है, ना ही यहाँ पर मैंने कुछ किया है। तो अगर आइडिया पिन पिंटरेस्ट के ऊपर न्यू फीचर है, उसके ऊपर इतना खासा अच्छा खासा एंगेजमेंट आ सकता है, तो हमारा फेसबुक reel भी क्या है, फेसबुक के ऊपर न्यू फीचर है, तो उसके ऊपर भी अच्छी खासी रीच होगी और उसके ऊपर भी अच्छा खासा एंगेजमेंट हमें मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अब आपको समझ में आ चुका होगा कि फेसबुक reel से एफिलिएट मार्केटिंग क्यों करनी चाहिए। अब हम बात करेंगे कि आप किस प्रकार से फेसबुक के ऊपर क्लिक बैंक के प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। तो दोस्तों, फेसबुक के ऊपर क्लिक बैंक के प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए आपको 4 स्टेप्स को फॉलो करना होगा। मैं कहूंगा आपको 5 स्टेप्स को फॉलो करना होगा। तो स्टेप नंबर 1 क्या है, product selection. Step number 2 क्या है, आपको अपनी वीडियोस कहां से डाउनलोड करनी है ताकि वो आसानी से वायरल हो जाए। तीसरा क्या है, आपको वीडियो को कैसे ऑप्टिमाइज करना है, मतलब कैसे उसकी एडिटिंग करनी है, साउंड कैसा लगाना है, क्या उसके अंदर करना है, उसका प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। एंड जो फोर्थ पार्ट आता है कि आपको वीडियोस कैसे अपलोड करनी है, कैसे उसका डिस्क्रिप्शन लिखना है ताकि बंदा उसके ऊपर क्लिक कर दे, और साथ में आपको कैसे उसके ऊपर हैशटैग्स लगाने हैं, इसका प्रोसेस मैं आपको फोर्थ पार्ट के अंदर बताऊंगा। तो पहला पार्ट आता है हमारे पास प्रोडक्ट सिलेक्शन। तो गाइस, प्रोडक्ट कैसे सेलेक्ट करते हैं, अब मैं इसका प्रोसेस आपको बताता हूं। तो गाइस, प्रोडक्ट सेलेक्ट करने का सिंपल सा जो मेरे पास तरीका है वो है, आपको जब भी प्रोडक्ट सेलेक्ट करना हो तो आप अपने प्लेटफॉर्म को देखो कि आप किस प्लेटफॉर्म के ऊपर अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हो। जैसे मैं आपको यहां पर एक एग्जांपल देता हूं, अगर आप पिंटरेस्ट के ऊपर एफिलिएट मार्केटिंग करना चाहते हैं तो उस केस में आपको पिंटरेस्ट को एनालाइज करना है। तो हमें पता है पिंटरेस्ट के ऊपर 80% लेडीज है, तो पिंटरेस्ट के ऊपर 100% हेल्थ या वेट लॉस का प्रोडक्ट वर्क कर जाएगा। उसी प्रकार मैं इंस्टाग्राम का एग्जांपल लूं तो इंस्टाग्राम के ऊपर भी मैक्सिमम गर्ल्स होती हैं, तो वहां पर भी अगर आप वेट लॉस के प्रोडक्ट को प्रमोट करते हो तो उसके ऊपर भी आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। परंतु अगर हम फेसबुक की बात करें जिसके अंदर मिक्स ऑडियंस है, जहां पर आपको यही आइडिया नहीं है कि इसके ऊपर किस टाइप की ऑडियंस है, तो वहां पर हमेशा एक ही प्रोडक्ट वर्क करता है, क्योंकि इसकी ऑडियंस सभी जगह मिलती है, वो है हेल्थ का प्रोडक्ट या वेट लॉस का प्रोडक्ट। अगर आप वेट लॉस का प्रोडक्ट किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर प्रमोट करते हो तो वहां पर आपको ऑडियंस मिलने में ज्यादा दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि वेट लॉस की ऑडियंस बहुत ही ज्यादा होती है। ये एक प्रॉब्लम है जिसका सोल्यूशन सभी चाहते हैं, और फेसबुक के ऊपर मिक्स ऑडियंस है, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर अपने वेट लॉस के प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, क्लिक बैंक के मार्केट प्लेस के ऊपर जाता हूं और वहां पर एक वेट लॉस के प्रोडक्ट को चूज करता हूं। देन उसके बाद हमें उस वेट लॉस के प्रोडक्ट से रिलेटेड कैसे वीडियो डाउनलोड करनी है उसका प्रोसेस मैं आपको बताता हूं। तो गाइस, सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने क्लिक बैंक के मार्केट प्लेस के ऊपर जाते हैं। तो गाइस, इस समय बूम पे चल रहा है हमारा ओकिनावा का फ्लैट बेली टॉनिक।
का जो भी सप्लीमेंट है वो इसमें बूम पे चल रहा है और यहाँ पर साफ लिख रहा है awesome new tonic supplement for weight loss, जिसका क्या है एवरेज कन्वर्जन कितना है वन फिफ्टी डॉलर। तो हम क्या करेंगे, ये स्टेप टॉप पे भी चल रहा है और मैक्सिमम लोग इसको परचेज कर रहे हैं तब ये टॉप पे चल रहा है, तो हम क्या करेंगे इसी को ही प्रमोट करेंगे। तो आज का हमारा जो हमारा जो प्रोडक्ट है उसका नाम क्या है, ओकिनावा फ्लैट बेली टॉनिक, जिसको हम क्या करेंगे Facebook Reels के ऊपर प्रमोट करेंगे। अब ये क्या एक वेट लॉस का प्रोडक्ट है, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर जो हमारा स्टेप नंबर टू क्या है, हमें क्या करना होगा, इसके लिए वीडियो डाउनलोड करनी होगी। फ्रेंड्स अब बात आती है वीडियो डाउनलोडिंग की। तो दोस्तों मैंने आपको इंट्रोडक्शन के अंदर ही बताया था कि इस समय सबसे ज्यादा एफिलिएट मार्केटिंग किस प्लेटफॉर्म के ऊपर चल रही है। तो गाइस इस समय सबसे ज्यादा एफिलिएट मार्केटिंग इंस्टाग्राम के ऊपर चल रही है। तो it means Instagram के ऊपर आपको इतने पेजेस मिल जाएंगे वेट लॉस से रिलेटेड, जहां पर आपको इतने वीडियोस आइडिया मिल जाएंगे कि आपको बिल्कुल भी मेहनत करने की जरूरत नहीं है। आपको ओनली इंस्टाग्राम के ऊपर आना है और यहाँ पर अपने कैटेगरी के अनुसार आपको सर्च करना है। जैसे मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, वेट लॉस के प्रोडक्ट को प्रमोट करने वाला हूँ क्लिक बैंक के, तो मैं यहाँ पर क्या टाइप कर दूंगा सर्च के अंदर वेट लॉस, तो मेरे सामने बहुत सारे पेजेस आ जाएंगे। अब मैं क्या करूंगा, step by step सभी पेजेस के ऊपर जाऊंगा और वहां पर वीडियोस को देखूंगा। जो भी वीडियो मुझे पसंद आएगी मैं उस वीडियो को डाउनलोड कर लूंगा, उसके अंदर थोड़ी सी एडिटिंग करूंगा और Facebook Reels के अंदर उसको अपलोड कर दूंगा। बिल्कुल सिंपल सा प्रोसेस है, बिल्कुल भी आपको यहाँ पर दिमाग नहीं लगाना है। एंड गाइस अब बात आती है, अगर आप Facebook Reels के ऊपर इंस्टाग्राम की वीडियो को अपलोड करते हैं कोई इशू होगा? गाइस बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। आपको क्या करना है, जब भी आप वीडियो को डाउनलोड करें उसके बाद आपको एडिटिंग जरूर करनी है। आप किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर वीडियोस को अपलोड करें उससे पहले आपको उसकी एडिटिंग करनी है। अगर आप एडिटिंग करके अच्छे से वीडियो को ऑप्टिमाइज करते हैं और उसको फिर अपलोड करते हैं तो आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होने वाला है। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा, आपको पहले एडिटिंग करनी है, एडिटिंग करने के बाद ही आपको क्या करना है, वीडियो को अपलोड करना है। फ्रेंड्स एक क्वेश्चन और है जो मुझे लगता है आपके दिमाग के अंदर आना चाहिए। क्वेश्चन ये है, अगर मैं इंस्टाग्राम से किसी वीडियो को डाउनलोड करूं और उसको फेसबुक reel के अंदर अपलोड करूं, क्या फेसबुक reel मुझे वहां पर रीच देगा? तो इसका उत्तर है फेसबुक reel आपको रीच देगा। इसको मैं आपको समझाता हूं। तो गाइस होता क्या है, सपोज करो आपने इंस्टाग्राम से वीडियो को डाउनलोड किया है और उसको इंस्टाग्राम के अंदर ही अपलोड कर दिया है, तो उस केस में क्या होगा, इंस्टाग्राम का जो एल्गोरिथम है वो आपकी वीडियो को डिटेक्ट करेगा और वो समझ जाएगा कि आपकी वीडियो री अपलोड हुई है। अगर आपकी वीडियो री अपलोड हुई है तो कभी भी आपकी वीडियो को रीच नहीं देगा। परंतु इंस्टाग्राम अलग प्लेटफॉर्म हो चुका है, Facebook Reels अलग प्लेटफॉर्म हो चुका है। It means क्या हो गया है, फेसबुक reel का एल्गोरिथम अलग होगा, इंस्टाग्राम का एल्गोरिथम अलग होगा। अब फेसबुक reel के लिए ये वाली वीडियो क्या हो जाएगी, यूनिक हो जाएगी। अगर ये वाली वीडियो यूनिक हो जाएगी तो वो उसे क्या करेगा, रीच देगा। तो इससे क्या हो जाएगा, आपकी फेसबुक Reels के ऊपर अगर आप इंस्टाग्राम से वीडियो निकाल के अपलोड करते हैं तो डेफिनेटली उसके ऊपर व्यूज आएंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एक वेट लॉस के पेज को ओपन कर लिया है और मैं इस वाली वीडियो को यहाँ पर डाउनलोड करने वाला हूँ। अब डाउनलोड कैसे करते हैं इसका प्रोसेस तो मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ और आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी। आपको क्या करना है, इंटरनेट के ऊपर बेसिकली टाइप कर देना है इंस्टाग्राम से कैसे वीडियो डाउनलोड करते हैं। बहुत सारी वेबसाइट्स है, आप वहां से क्या कर सकते हो, वीडियो को डाउनलोड कर सकते हो। सो फ्रेंड्स मैं काइन मास्टर के होम पेज के ऊपर हूँ और यहाँ पर मैं कैसे वीडियो एडिट करने वाला हूँ उसका प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्लस के ऊपर क्लिक करेंगे, then यहाँ पर हमें वन बाई वन का रेशियो इसको चूज कर लेना है। उसके बाद हम जाएंगे मीडिया के ऊपर और बैकग्राउंड के अंदर व्हाइट कलर चूज कर लेते हैं।
देन उसके बाद हम जाएंगे लेयर के ऊपर और यहाँ से हम क्या करेंगे, जो हमने वीडियो वहाँ से डाउनलोड की थी उसको हम क्या कर देंगे, यहाँ पर अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद मैं इसे क्या कर दूंगा, थोड़ा सा यहाँ पर एडजस्ट कर दूंगा, थोड़ा सा एडजस्ट करूंगा ताकि टुक टुक यहाँ जो दिख रहा है वो हट जाए। ठीक है, ये इतना मेरा एडजस्ट हो चुका है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ से म्यूजिक को भी डाउन कर दूंगा क्योंकि मुझे म्यूजिक यहाँ रखना नहीं है, क्योंकि मैं खुद का म्यूजिक यहाँ पर लगाने वाला हूँ और खुद का म्यूजिक आपको फेसबुक के ऊपर बहुत सारा मिल जाएगा, वहाँ से आप लगा लेना। उसके बाद हम थोड़ा सा इसको यहाँ पर और एडिट कर लेते हैं। ठीक है, एडिट कर लिया। अब मुझे यहाँ पर थोड़ा टेक्स्ट भी ऐड करना है ना, तो ये मेरा वीडियो तो बन चुका है ऑलमोस्ट। अब मुझे यहाँ थोड़ा सा टेक्स्ट ऐड करना है, तो टेक्स्ट मैं ऐड क्या करूँगा, यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। तो टेक्स्ट ऐड करने के लिए मैं क्या करूँगा, लेयर के ऊपर जाऊँगा या टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पर लिख देता हूँ want to lose weight, want to lose weight. So यहाँ पर एक इमोजी का साइन लगा देता हूँ लाइक दिस, कि अगर वेट लूज करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ये इसको थोड़ा इंडिकेट कर रहा है। इसको मैं यहाँ पर लेके आता हूँ और यहाँ पर इसको अरेंज कर देता हूँ। फिर इसके ऊपर जाते हैं और यहाँ पर क्या करते हैं, इसका थोड़ा सा फ़ॉन्ट चेंज कर देते हैं। इस फ़ॉन्ट मुझे अच्छा लगता है तो इस फ़ॉन्ट को मैं रख लेता हूँ एंड थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं एंड कलर इसका हम रख लेते हैं ब्लैक, नहीं नहीं जम रहा, ग्रीन, थोड़ा ग्रीन थोड़ा सही से लग रहा है तो ग्रीन यहाँ रख लेते हैं। एंड उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको थोड़ा सा पूरा वीडियो के अंदर लगा देते हैं ताकि ये पूरा वीडियो के अंदर चलता रहे, ताकि जिस भी बंदे को इंटरेस्ट हो वो इसके ऊपर क्लिक कर दे। ठीक है, ऑलमोस्ट मेरी वीडियो एडिटिंग हो चुकी है, मुझे कुछ खास नहीं करना है। मुझे ऑलरेडी एडिट हुई वीडियो मिली है, मैंने उसके अंदर थोड़ा बहुत अपना टेक्स्ट ऐड कर दिया है और थोड़ा बहुत उसका बैकग्राउंड चेंज कर दिया ताकि मुझे किसी प्रकार का इशू ना हो। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, इतना होने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर शेयर के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारी वीडियो क्या हो जाएगी, हमारी गैलरी के अंदर एक्सपोर्ट हो जाएगी। और उसके बाद हमें क्या करना है, इसको फेसबुक reel के ऊपर अपलोड करना है। फ्रेंड्स, फेसबुक के ऊपर रील्स को अपलोड करने के लिए सबसे पहले आपको फेसबुक ओपन करना है, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा रील्स एंड शॉर्ट वीडियो। यहाँ पर आपको क्रिएट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। उसके बाद आपको अपनी वीडियो को सेलेक्ट करना है जिस वीडियो को आप अपलोड करना चाहते हैं। इसके अंदर ऑडियो ऐड करने के लिए आप इसके ऊपर क्लिक कर दें। देन उसके बाद आप यहाँ पर अपना वॉइस ओवर कर सकते हैं या म्यूजिक ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको डन के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद टेक्स्ट ऐड करना, टेक्स्ट यहाँ से ऐड कर देना, ट्रिम करना यहाँ से ट्रिम कर देना, स्टिकर लगाना स्टिकर यहाँ से लगा देना। फिर आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने डिस्क्रिप्शन का पेज आ जाएगा। यहाँ पर हमें क्या करना है, अपना डिस्क्रिप्शन लगाना है, अपना एफर्ट लिंक लगाना है, साथ में अपना हैशटैग्स भी यहाँ पे लगाना है। तो गाइस डिस्क्रिप्शन कैसे लिखे, तो गाइस जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, इंस्टाग्राम अलग चीज है, फेसबुक reel अलग चीज है। तो जहां से मैंने इस वीडियो को डाउनलोड किया, मैंने कहां से इस वीडियो को डाउनलोड किया है, इंस्टाग्राम से। तो मैं क्या करूंगा, जो भी इस वीडियो के ऊपर डिस्क्रिप्शन लगा हुआ था उसी डिस्क्रिप्शन को यहाँ पर कॉपी कर दूंगा, तो मुझे कोई इशू नहीं होने वाला है। तो मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, मैंने ऑलरेडी इसका डिस्क्रिप्शन को कॉपी कर रखा है, तो मैं जाऊंगा व्हाट्सएप के ऊपर, यहाँ से इस डिस्क्रिप्शन को कॉपी कर लूंगा एंड कॉपी करने के बाद वापस जाऊंगा अपने फेसबुक Reels के ऊपर और यहाँ पर क्या कर दूंगा, इस डिस्क्रिप्शन को यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। और यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, लिंक डाउन बिलो। तो मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा ड्रॉप डाउन करता हूँ। यहाँ पर मेरा लिंक है, इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद मैं क्या कर दूंगा, इसको यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा क्या आ चुका है, लिंक भी आ चुका है। अब आती है हैशटैग की बात। तो गाइस जो फेसबुक है उसने एक बहुत ही अच्छा काम किया है कि इसके अंदर हैशटैग वो खुद से शो करता है। जैसे मैं यहाँ पर हैशटैग दबाऊंगा ना, अब मुझे जिस पे रिलेटेड हैशटैग चाहिए वो यहाँ पर आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर हैशटैग चाहिए वेट लॉस, तो मुझे यहाँ पर टाइप करना ओनली वेट लॉस। तो मेरे सामने इतने सारे क्या आ चुके हैं, हैशटैग्स आ चुके हैं। आपको जो हैशटैग चूज करना है हैशटैग को यहाँ से चूज कर लो। उसी प्रकार से आपको यहाँ पर पांच हैशटैग लगा देने हैं। जैसे मैं यहाँ पर पांच हैशटैग को लगा देता हूँ, तो वेट लॉस, फिर एक और मैं चूज करता हूँ यहाँ पर वेट लॉस से रिलेटेड, तो यहाँ पर आ गया वेट लॉस हेल्प। इसी प्रकार मुझे यहाँ पर क्या करने हैं, पांच हैशटैग लगाने हैं और इसके बाद मेरा काम क्या हो जाएगा, यहाँ पर फिनिश हो जाएगा। एंड ओनली मुझे क्या करना है, इसको पब्लिश करना है बस। तो एक दो तीन चार, एक हैशटैग और लगा देता हूँ यहाँ पर, तो वेट लॉस जर्नी। तो मैंने यहाँ पर पांच हैशटैग लगा दिए, अच्छा सा डिस्क्रिप्शन लगा दिया है, यहाँ पर अपना एफ लगा दिया है। अब मुझे क्या करना है, शेयर reel के ऊपर क्लिक करना है। जैसे मैं शेयर reel के ऊपर क्लिक करूंगा तो मेरी reel क्या हो जाएगी, यहाँ पर अपलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। और कुछ सेकंड में क्या हो जाएगी, मेरी reel यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। अपलोड होने के बाद अब क्या होगी, फेसबुक की रीच क्या बहुत ही ज्यादा है, तो ये क्या करेगा, बहुत सारे लोगों के पास जाएगी जब लोग इसको देखेंगे। एंड दूसरी खास बात ये है इसके अंदर, जैसे ही हमारी reel अपलोड होती है ना तो इसके अंदर डिस्क्रिप्शन हाइड नहीं होता, बल्कि डिस्क्रिप्शन शो होता है। एक बार ये reel अपलोड हो जाए उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ डिस्क्रिप्शन में मेरा ऐप लिंक दिखता है या नहीं दिखता है। तो जैसे मैं यहाँ पर एक सेकंड रुक जाऊँ, मैं इसी के ऊपर ही क्लिक कर देता हूँ वापस। एंड यहाँ पर मैंने नो reel पहले अपलोड कर रखी है, तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, अपने किसी एक reel को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं क्या करता हूँ, इस reel को यहाँ पर ओपन कर देता हूँ।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ पिंटरेस्ट ऐप
आ, मैं इसको थोड़ा क्लोज कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन है साफ नजर आ रहा है, है ना। तो उसी प्रकार से क्या होगा, जो भी आप यहाँ पर अपनी reel को अपलोड करेंगे सभी के डिस्क्रिप्शन क्या होंगे, आपको नीचे दिखाई देंगे। अब डिस्क्रिप्शन दिखाई देंगे तो आपका एफिलिएट लिंक भी दिखाई देगा। अगर आप एफिलिएट लिंक दिखाई देगा तो इसका सीधा सा मतलब क्या है कि उसके ऊपर क्लिक्स होने के चांस भी बढ़ जाएंगे। तो गाइस अगर आप इस प्रकार से एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं, क्लिक बैंक की एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं फेसबुक reel के ऊपर, तो डेफिनेटली आपको कन्वर्जेंस होने के चांस बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, अच्छा लगा, आपको नॉलेज मिली है, तो प्लीज चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें, वैस को लाइक करना ना भूलें।
इसका कंप्लीट ट्यूटोरियल शेयर करने वाला हूं। एंड दोस्तों इस।
धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।